सो हे गाइस, आज हम बात करने वाले हैं class 8 की हिस्ट्री के चैप्टर 1 जो कि है how when and where. तो यहाँ पर जब भी हिस्ट्री की बात आती है तो आप लोग बहुत ज़्यादा बोर फील करते हो क्योंकि हिस्ट्री में बहुत सारे डेट्स होते हैं याद करने के लिए। तो आखिर ये डेट्स इतने इंपॉर्टेंट क्यों हैं? तो इसके लिए यहाँ पर बताया गया है कि एक वक्त था जब हिस्टोरियंस जो थे वो लोग डेट्स को बहुत ज़्यादा महत्व दिया करते थे। मतलब कि कब कौन व्यक्ति राजा बन रहा है, उसकी शादी कब हो रही है, वो कौन-कौन सी लड़ाइयाँ लड़ रहा है, कौन-कौन से वो नियम कानून बना रहा है, उसकी मृत्यु कब हो रही है, इसके साथ साथ कौन-कौन सी नई नई चीज़ें ढूंढी जा रही है, नई नई आविष्कारें हो रही है, उन सब चीज़ों को वो लोग लिख कर रखा करते थे। और साथ में इसके ऊपर डिबेट भी किया करते थे ताकि उन सब चीज़ों को और बेहतर तरीके से लोग जान सकें। ना इसलिए यहाँ पर कहा गया है कि जो हिस्ट्री इसमें बहुत सारे डेट्स होते हैं। ना हमने ये तो अब देख लिया कि पहले के जो हिस्टोरियंस थे वो लोग डेट्स को बहुत ज़्यादा महत्व दिया करते थे और इसलिए उसका जो महत्व है वो अब तक चला आ रहा है। लेकिन अगर अभी के वक्त में आप किसी से पूछते हो, किसी बच्चे से कि तुमको हिस्ट्री क्यों पसंद नहीं है, तो वो आपको कहेगा कि हिस्ट्री में बहुत सारे डेट्स होते हैं याद करने के लिए। लेकिन क्या ये बात पूरे तरीके से सही है? तो नहीं। हिस्ट्री जो है उसमें डेट्स तो होती ही हैं, साथ में वो जो है ये भी बताता है कि वक्त के साथ साथ कौन से बदलाव हो रहे हैं। मतलब कि डेट्स का इंपॉर्टेंस है, बट साथ में अब हिस्ट्री हमें क्या बताता है कि आखिर वक्त के साथ साथ कौन से बदलाव आ रहे हैं। जैसे कि आप चाय पीते हो, आप मोबाइल फ़ोन यूज़ करते हो, आप लोग ट्रेन हो गया, बस हो गया, इसमें सफ़र करते हो, तो आप कभी ये सोचते हो कि आखिर जो चीज़ अभी हमारे पास है इसकी शुरुआत कैसे हुई होगी? मतलब कि कब कौन सी चीज़ जो है डिस्कवर की गई या फिर जो है इन्वेंट की गई। तो ये जो आपका क्वेश्चन है इसका आंसर जो है वो पास्ट में है। तो इसी चीज़ को जो है हिस्ट्री बताता है। हिस्ट्री बताता है कि अभी जो चीज़ हमारे पास है आखिर इसकी शुरुआत कैसे हुई और वक्त के साथ कौन-कौन से बदलाव आ रहे हैं। जैसे कि पहली बार जो है किसी ने ट्रेन को इन्वेंट किया होगा, देन बाद में जो है वो और मॉडिफाई हुआ होगा, मीन्स और बदलाव आए होंगे। इस तरह वक्त के साथ और ज़्यादा बदलाव आने लग गए। तो यहाँ पर हिस्से में क्या बता रहा है कि वक्त के साथ कौन-कौन से बदलाव आ रहे हैं और ये चीज़ को करने के लिए वो जो है कंपेयर कर रहा है पास्ट और प्रेजेंट को। यानी कि पहले क्या था, अभी क्या है, और इससे हमें बता रहा है कि आखिर वक्त के साथ कौन-कौन से बदलाव आए हैं। तो हिस्ट्री का देखा हमने क्या चीज़, तो उसमें डेट्स तो इंपॉर्टेंट होते हैं, साथ में वो ये भी बताता है कि आखिर वक्त के साथ बदलाव कौन-कौन से आ रहे हैं। और जो अब भी हम लोग जो भी चीज़ देखते हैं, ट्रेन गाड़ी हो गया या फिर कोई भी अदर चीज़, वो सब कब शुरू हुआ, इसका भी आंसर आपका कहाँ है, तो पास्ट में है, और हिस्ट्री उन सब चीज़ों को बताता है। ना यहाँ पर हम लोग डेट्स के बारे में बात करते हैं। बहुत सारे डेट्स होते हैं जो लगभग एक्यूरेट होते हैं, लेकिन कुछ ऐसे भी डेट्स होते हैं जो अप्रॉक्स होते हैं। जैसे कि देखो, राजा कब जन्म लिया, कब उसकी मृत्यु हुई, ये तो एक्यूरेट डेट हो सकते हैं, मतलब मैक्सिमम चांस है। बट अब ऐसे आप डेट्स को देखो कि मान लो चाय जो है उसकी हम लोग देखते हैं कि चाय उस कब डिस्कवर हुआ, तो किसी एक व्यक्ति ने चाय पिया होगा, बाद में और लोगों ने पिया होगा और लोगों को पसंद आया होगा, तब लोगों ने सोचा होगा अरे ये, ये तो बहुत अच्छी चीज़ है, तब उन्होंने उसको एक नाम रखा होगा। और फिर उसका जो है डेट, ऐसा थोड़ी ना है कि पहला व्यक्ति कब पिया उसको उन-, उन्होंने नोट करके रखा है। वो लोग वहाँ पर क्या करते हैं, ये देखते हैं कि आखिर ये जो चाय जो था इसका फैलाव कब हुआ, मतलब कि कब जो है लोगों को ये ज़्यादा पसंद आया और कब जो है लगभग चारों तरफ इसका नाम हो गया। तब वो लोग एक डेट देखते हैं कि ये अप्रॉक्स सही डेट है कि इसका खोज का, और वो लिख देते हैं। अब दूसरा सिचुएशन देखो, मान लो कोई आंदोलन होता है, लोग जो है जुट जाते हैं, आंदोलन करते हैं। तो ऐसा थोड़ी ना है कि वो लोग एक दिन में आंदोलन के लिए खड़े हो जाते हैं, बल्कि जो है लोग कुछ देखते हैं, कुछ को गुस्सा आता है, वो लोग आवाज़ उठाते हैं, फिर इस तरह और लोग जुड़ते हैं, फिर थोड़ा वक्त लगता है, इस तरह करते हुए वो लोग आंदोलन करते हैं। तो यहाँ पर भी आंदोलन का हमें एक डेट दिया जाता है कि आंदोलन कब शुरू हुआ, तो वो जो डेट रहता है वो अप्रॉक्स रहता है, और वो डेट इस तरीके से देख के डाला जाता है कि आखिर ये जो आंदोलन हुआ भी तो ये कब जो है पहचान में आया, मतलब इसका असर कब जो है दिखना शुरू हो गया, लोगों को पता चलने लग गया। तो इस तरीके से डेट्स को डाला जाता है, मीन्स अप्रॉक्स। तो इस तरह बहुत सारे डेट्स होते हैं जो कि एकदम एक्यूरेट होते हैं, लेकिन ऐसा नहीं कि सारे डेट एक्यूरेट होते हों, कुछ ऐसे भी डेट्स होते हैं जो कि अप्रॉक्स होते हैं। ठीक है, तो ये हो गया डेट्स का पूरा फंडा क्लियर। तो यहाँ तक हमने देखा कि जो हिस्ट्री है वो हमें ये भी बताता है कि वक्त के साथ साथ कौन-कौन से बदलाव आ रहे हैं, मीन्स कौन-कौन से चेंजेस आ रहे हैं। अब यहाँ पर एक क्वेश्चन आता है कि आखिर हिस्ट्री में इतने सारे डेट्स क्यों हैं? मतलब आप लोग ये सोच रहे हो कि चलो इन्वेंशन हो गया, डिस्कवरी हो गया, कुछ इंपॉर्टेंट इवेंट हो गया, इसका डेट तो चलता है, उसमें भी ये जो जो डेट्स जो होते हैं ये भी मैक्सिमम अप्रॉक्स होते हैं और कुछ जो होते हैं वो एक्यूरेट होते हैं। तो आखिर ये जो राजा के बारे में कि कब कौन व्यक्ति राजा बना, उसने कौन से रूल्स रेगुलेशन लगाए, कब उसने कौन सा लड़ाई लड़ा, इन सब चीज़ों को हम लोग क्यों देखते हैं? तो यहाँ पर जो है मैंने आपको फर्स्ट में बताया था कि पहले के जो हिस्टोरियंस थे वो लोग डेट्स को जो है बहुत इंपॉर्टेंस देते थे, और अभी के जो हिस्टोरियंस है वो लोग कहते हैं इसी चीज़ को लेकर कि देखिए जो पहले जैसे कि कब कोई व्यक्ति राजा बना, कब उसने कौन से नियम कानून लगाए, कब उसने कौन से लड़ाई लड़ी, वो सब चीज़ भी हमें बताता है कि आखिर कौन कौन से चेंजेस आए उसके बाद हमारे समाज में। कोई राजा बनता है वो कुछ नए नए नियम कानून लगाएगा, मीन्स चेंजेस आया। कोई राजा को हरा देता है, दूसरा कोई राजा बनता है तो वो भी कुछ चेंजेस लाए। और हिस्टोरियंस अभी कहते हैं कि पहले के जो भी बैटल्स हुआ करते थे, कोई बड़े इवेंट्स थे, उन सबसे भी क्या हुआ तो बदलाव आया, इसलिए उन सारे डेट्स को भी हम लोग इंपॉर्टेंस देते हैं। सो, यहाँ तक आपको पूरा क्लियर हो गया कि हिस्ट्री में बताता है कि आखिर वक्त के साथ साथ कौन कौन से चेंजेस आ रहे हैं, और हमने ये भी समझ लिया कि डेट्स जो है वो इतने इंपॉर्टेंट क्यों हैं। अब हमें बताया गया कि Class 8 का जो हिस्ट्री का बुक है इसमें हम लोग यही देखने वाले हैं कि आखिर सोसाइटी में, मार्केट में कौन-कौन से डेवलपमेंट हुए, मीन्स वक्त के साथ साथ कौन-कौन से चेंजेस आए इन सब चीज़ों को। तो यहाँ पर एक क्वेश्चन उभर के आता है कि हमने जो डेट्स के बारे में पढ़ा था कि डेट्स जो है बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, तो आखिर ये लोग कौन सा क्राइटेरिया यूज़ करते हैं जिससे कि डेट्स इतने इंपॉर्टेंट होते हैं। तो इसके लिए हमें बताया गया है कि वो लोग चाहे कोई भी डेट अगर चुनते हो, जैसे कि वो लोग देखते हो कि कोई भी राजा आता है तो वो कौन-कौन से नियम कानून बनाता है, या फिर अगर वो लोग देखते हैं कि किस तरीके से लोग उस पहले के वक्त में खेती किया करते थे, तो आपको एक चीज़ तो इससे पता चल रहा है कि पहले के वक्त में क्या होता था, मीन्स क्या उस समय की एक कहानी थी वो आपको पता चल रही है। दूसरा चीज़ में ये है कि वो लोग पूरे इवेंट पे नज़र रखते थे। मतलब कि एक राजा आया उसने कौन कौन से चेंजेस लाया उसको देखा, दूसरा राजा आया उसने कौन कौन से चेंजेस लाया, अच्छी बुरी चीज़ सब नोट डाउन करते थे, सबका डेट वाइज दिखते थे। या फिर अगर खेती को देखो तो कब जो है मतलब ऐसा अकाल पड़ा जैसे कि सब लोग को बहुत परेशानी हुई, वो भी डेट रखते थे। कब खेती में कौन कौन से चेंजेस आए वो सब चीज़ को वो लोग लिख के रखते थे। मतलब वो लोग जिस पे फोकस करते हैं ना उस पर एकदम अच्छे से जो है उसके डेट्स पे ध्यान देते हैं, सारे इवेंट्स पे ध्यान देते हैं कि आखिर उसमें हो क्या क्या। सो यहाँ पर आपको एग्जांपल दिया गया है कि जब ब्रिटिश का रूल था इंडिया पर, तो जो ब्रिटिश हिस्टोरियंस ने जो हिस्ट्री लिखा था उसमें जो है उन्होंने जो है गवर्नर जनरल के बारे में लिखा था। तो यहाँ पर उन्होंने लिखा था कि जो फर्स्ट गवर्नर जनरल थे वे थे आपके वैरन हेस्टिंग, और जो लास्ट वायसरॉय थे वह थे आपके लॉर्ड माउंटबैटन। यहाँ पर आपको पहले ही बता दूं कि गवर्नर जनरल का नाम को चेंज करके जो है बाद में वायसरॉय रख दिया गया। हाँ, इसके पीछे एक रीज़न था, बट वो जानना अभी आप छोटे क्लास में तो ज़रूरी नहीं है क्योंकि वो बहुत डीप रीज़न है। सो इतना आप समझ जाओ कि गवर्नर जनरल का नाम चेंज करके बाद में वायसरॉय रख दिया गया। यहाँ पर कुछ गवर्नर जनरल्स के आपको नाम दिए गए हैं, वैसे लिस्ट बहुत बड़ा है बट आपको कुछ नाम दिए गए हैं जिनके बारे में आपको शायद आगे के चैप्टर्स में पढ़ना भी है। तो वो जो हिस्टोरियंस थे उन्होंने जो है पूरा उनके एक्टिविटी पे, लाइक वो क्या सही कर रहे हैं क्या गलत कर रहे हैं उस पर ध्यान देते थे, उसमें जो है डेट बनाकर लिखते थे, वो कौन-कौन से पॉलिसीज़ ला रहे हैं उसको लिखते थे, कौन-कौन से अचीवमेंट जो है वो उनको हो रहा है, ठीक है ना, वो सब चीज़ को वो लोग नोट डाउन करते थे। इवन अगर वो लोग कुछ गलती करते हैं तो उन सब चीज़ को भी जो है वो लोग नोट डाउन करते थे, अगर वो बहुत बड़ी गलती हुई या फिर अगर बहुत बड़ा वो अच्छा काम करते हैं सक्सेस वाला। तो, तो यहाँ पर हो गया गवर्नर जनरल के बारे में देख लिया। मान लेते हैं कि अगर वही हिस्टोरियंस जो हैं वो अगर सोचते कि चलो लिखा जाए कि आखिर किस तरीके से खेती की गई थी इंडिया में, तो यहाँ पर ऐसा तो नहीं है कि इंडिया की जो खेती के बारे में जो भी वो डेट्स दिखेंगे, जो भी वो इंपॉर्टेंट चीज़ दिखेंगे, वो सब वो लोग गवर्नर जनरल के ही फॉर्मेट में डाल देंगे। जैसे कि आप लोग देख सकते हो जो आपकी हिंदी की बुक होती है उसमें सिर्फ हिंदी की कहानियाँ ये सब रहती हैं, ऐसा नहीं कि इंग्लिश और एस एस टी उसी में घुसा देते हैं। जो इंग्लिश का बुक होता है उसमें इंग्लिश का पूरा कंटेंट रहता है, एस एस टी में आपका हिस्ट्री सिविक्स ये सब एस एस टी में रहता है। मीन्स देख सकते हो जब आपको बुक अलग अलग बनाया गया अलग अलग चीज़ के लिए, तो इस तरीके से यहाँ पर खेती होता है, राजा कौन सा शासन करता या फिर उस वक्त में कौन कौन से आविष्कार हुए थे, तो इन सब चीज़ को वो लोग एक अलग सा फॉर्मेट बना के उसमें लिखते थे। इसके बाद यहाँ पे बताया हुआ है कि मान लेते हैं कि वो लोग देख रहे हैं गवर्नर जनरल के ऊपर कि आखिर वो कैसे काम करते थे, उनके अचीवमेंट पॉलिसीज़ को, तो वो लोग अपना पूरा फोकस उसी पे करते हैं, मानो कि उसके अलावा और कुछ है ही नहीं देखने के लिए। मतलब कि चाहे वो किसी चीज़ पे फोकस करे, गवर्नर जनरल पे करे, राजा पे करे, वहाँ के प्रजा या किसी चीज़ पे, किसी चीज़ के बारे में वो लिखते हो, ठीक है ना, तो वहाँ पर पूरा फोकस उनका उसी पर रहता है। इससे हमें पता चलता है कि वो लोग जो अपने काम को सीक्वेंस में किया करते थे, इवेंट ये सब भी सीक्वेंस में रहते थे, इस वजह से जो डेट्स थे वो और ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते थे। सो यहाँ पर आपका जो डेट्स का कॉन्सेप्ट है वो पूरा क्लियर होता है। अब जो आ रहा है अगला टॉपिक वो है how do we prioritise. तो इसमें बताया हुआ है कि 1817 में जेम्स मिल, जो कि एक स्कॉटिश इकोनॉमिस्ट थे और एक पॉलिटिकल फिलोसोफर, पॉलिटिकल फिलोसोफर मतलब होता है कि कोई ऐसे व्यक्ति जो कि एक छोटे सी चीज़ पे जो है पूरा अपना फोकस करते हैं उसको अच्छे से समझने के लिए। तो उन्होंने जो है इंडियन हिस्ट्री पे अपना फोकस किया, देन उन्होंने एक बुक लिखा A history of British India, ठीक है, जिसमें उन्होंने बताया कि जो इंडियन हिस्ट्री है वो तीन पीरियड्स में डिवाइड है, जो कि है हिंदू, मुस्लिम एंड ब्रिटिश। लोग जो थे जितने भी वो सब सहमत हो गए, क्योंकि यहाँ पर उसने ऐसे डिवाइड किया था कि पहले हिंदुओं का ज़्यादा शासन था, मीन्स हिंदू राजा पहले ज़्यादा थे, फिर आ गए आपके मुस्लिम, उसके बाद फिर ब्रिटिश आ गए। तो सभी लोग बोले कि हाँ ये बात सही है, ये तो एकदम सही बोल रहा है, सब सहमत हो गए। यहाँ पर पीरियोडाइज मीन्स डिवाइड करना इंडियन हिस्ट्री को ज़रूरी सबको लगा, क्योंकि इससे हमें पता चलता है कि आखिर एक पीरियड के बाद लाइक हिंदू से मुस्लिम फिर मुस्लिम से ब्रिटिश होने के बाद आखिर कौन-कौन से चेंजेस आए, मीन्स पीरियड वाइज में कौन-कौन से चेंजेस आए उसको समझने में। तो यहाँ पर आपको मैं एग्जांपल देता हूँ छोटा सा, जैसे कि मान लीजिए आपके क्लास में कोई एक मॉनिटर है जो कि बहुत अच्छा है, ठीक है, तो आप लोग भी बहुत अच्छे से रहते हो। मान लेते हैं कुछ वक्त बाद कोई दूसरा बच्चा मॉनिटर बन गया और वो जो है बहुत गुस्सैल निकला, बहुत ख़राब निकला और वो आपको ही फंसा देता है, तो आप लोग का नेचर कैसा हो जाएगा, आप लोग गुस्सा हो जाओगे। मान लेते हैं उसके बाद कोई और बच्चा बना जिसको कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता है कि आप लोग क्या कर रहे हो, तो हो सकता है कि आप लोग बदमाशी करने लग जाएँ। तो यहाँ पर आप लोग खुद देखो, पहला बच्चे के बाद दूसरा बच्चा आया तो आप में क्या-क्या चेंजेस आए, दूसरा के बाद तीसरा आया तो कौन-कौन से चेंजेस आए। तो इस तरीके से जो है देखा जाता है कि पीरियोडाइज करके कि इंडियन हिस्ट्री जो है उसमें आखिर एक पीरियड के बाद दूसरे पीरियड में कौन-कौन से चेंजेस आए। सो ये बेसिक से मैंने एग्जाम्पल दिया था, ठीक है, कोई इसको एग्जाम में लिख, लिख के मत आ जाना भाई। अब हम लोग देखते हैं जेम्स मिल के थॉट को। तो ये कहते हैं कि जो एशियन सोसाइटी है ये आपका बिछड़ा हुआ है यूरोपियन सोसाइटी के मुकाबले। यहाँ पर ये पॉइंट आउट करते हैं इंडिया को भी। ये कहते हैं कि ये जो हिंदू और मुस्लिम जो है जो शासन किया उन्होंने सही तरीके से शासन नहीं किया, क्योंकि यहाँ पर ये लोग कास्ट जो हो गया इस चीज़ के वजह से ये लोग जो है अपना दबाव बनाते थे, लोगों को जो है रोकते थे उन्हें कि वो ये नहीं कर सकते वो नहीं कर सकते हैं, और जो है ये अंधविश्वास पे ये लोग जो भरोसा रखते थे इस वजह से जो है इनका सोसाइटी जो है ये डेवलप नहीं कर पाया है। और जेम्स मिल का ये मानना था कि ब्रिटिश एक ऐसा था जो कि इंडिया को सिविलाइज कर सकता था, और इसके लिए जो है ब्रिटिश जो है अपना मतलब क्या करेगा कि नियम कानून जो भी है यूरोपियन जो भी उसका नियम कानून हो गया वो इंडिया पे लगा देगा, और इससे होगा कि इंडिया के लोग भी सिविलाइज हो जाएंगे। और इसके लिए ब्रिटिश को इंडिया के ऊपर बढ़त बनाना जरूरी था। मतलब सीधे सीधे कहना चाहते थे कि ब्रिटिश अगर इंडिया में बढ़त बना लेता है, उस पर अपना नियम कानून लगा देता है, तो इस तरीके से इंडिया भी जो है विकसित हो जाएगा। एंड then at last ये कहते हैं कि अगर ब्रिटिश नहीं रहता तो इंडिया कभी जो है विकसित नहीं हो पाता, मतलब इंडिया अपने आप में विकसित नहीं हो पाता जब तक यहाँ पर ब्रिटिश मदद नहीं करता। तो तो आप देख सकते हो कि ये जो हिस्ट्री लिखा गया था मिल्स के द्वारा, इसके अंदर ब्रिटिश को जो है ये लोग बताते हैं ऐसा कि इसी ने जो है विकसित करने में मदद किया है इंडिया के सोसाइटी। और जेम्स मिल का मानना था कि अगर ब्रिटिश नहीं होते तो जो इंडिया है वो एक डार्कनेस में होता। सो, आप देख सकते हो कि जो हिस्ट्री जो कि जेम्स मिल के द्वारा लिखा गया उसमें उन्होंने यही सब बात रखे हैं। सो, आपको यहाँ पर बता दिया गया। लेकिन यहाँ पर आपको एक क्वेश्चन उभर के आता है कि जेम्स मिल ने जो पीरियोडाइज किया था, मीन्स जो डिवाइड किया था इंडियन सोसाइटी को हिंदू मुस्लिम और ब्रिटिश, तो यहाँ पर आप जो हिंदू मुस्लिम देख सकते हो तो इसमें इन्होंने धर्म के ऊपर पीरियोडाइज कर दिया था। तो क्या ये सही था? तो यहाँ पर इसका आंसर आता है नहीं, ये सही नहीं था।
क्योंकि यहाँ पर देखिए ये डिपेंड करता है कि जो रूलर है वो किस तरीके से रूल कर रहा है, मतलब रिलीजन से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, यहाँ पर रूलर के ऊपर फ़र्क पड़ता है कि उसका मेंटलिटी क्या है, वो किस तरीके से रूल कर रहा है, ठीक है, और क्या वो सही कर रहा है सोसाइटी में या गलत कर रहा है, तो इसके ऊपर डिपेंड करता है। इस वजह से जो है हिस्टोरियंस ने कहा कि नहीं, ये हिंदू मुस्लिम और ब्रिटिश पे जो बांटा गया है ये गलत है। इससे इन्होंने जो है बाद में उसको बोला कि इंडियन जो सोसाइटी था इसको बांटा गया एंशियंट, मेडाइवल और मॉडर्न। और ये प्रियोडाइज करने का जो आइडिया था ये वेस्टर्न कंट्री से लिया गया, जैसे कि आपका यूरोप हो गया ना। इसके अंदर भी प्रॉब्लम्स आ गए। अब देखिए प्रॉब्लम क्या था, यहाँ पर एंशियंट का बात हटा दो, एंशियंट मतलब बहुत पुराना हो गया। यहाँ पर दो पीरियड का बात किया गया है जो कि है मेडाइवल और मॉडर्न। तो मॉडर्न का मतलब होता है कि एक ऐसा आपका पीरियड जिसमें कि साइंस हो गया, रीज़न, रीज़न मतलब कि आप जो चीज़ कर रहे हो उसके पीछे का लॉजिक, ठीक है, डेमोक्रेसी, लाइबर्टी और इक्वलिटी, ये सब चीज़ हो और वो एक विकास पर हो, मतलब ग्रोथ पर हो। लेकिन मेडाइवल का मतलब होता है कि मॉडर्न में जो चीज़ है वो कुछ नहीं होना, ठीक है। लेकिन जो ब्रिटिश रूल था इसके अंदर बाहर के जो लोग थे वो लोग आकर हम पे जो है रूल कर रहे थे, साथ में हमें ना इक्वलिटी मिल रहा था, ना फ्रीडम, ना ही लिबर्टी, इवन जो है यहाँ पर कोई इकोनॉमिक ग्रोथ भी नहीं होता और ना ही कोई प्रोग्रेस था। तो इस वजह से हिस्टोरियंस जो थे उन्होंने इसे मेडाइवल तो नाम देना नहीं ठीक समझा, यहाँ पर इन्होंने इसे कॉलोनियल पीरियड नाम दिया, क्योंकि जो ब्रिटिश थे उन्होंने इंडिया को कॉलोनाइज़ किया हुआ था। इसका मतलब है कि इसके ऊपर जो है अपना पकड़ बनाया था। और कॉलोनाइज़ का मतलब होता है जब कोई एक देश है जब वो दूसरे देश के ऊपर जो है अपना पकड़ बना लेता है और जो है सिर्फ अपने फ़ायदा का सोचता है तो उसे हम लोग कॉलोनाइजेशन कहते हैं। तो इस वजह से जो है इसका नाम एक अलग ही दिया गया जो कि है कॉलोनियल पीरियड। सो यहाँ पर अब जो टॉपिक आ रहा है वह है व्हाट इज़ कॉलोनियल। तो जो ब्रिटिशर्स जो थे वो जब इंडिया में आए तो उन्होंने यहाँ के जो लोकल नवाब्स होते हैं जिनको आप गवर्नर कर सकते हो और यहाँ के जो राजा थे उनके ऊपर अपना बड़ा जमा लिया, मीन्स कब्जा कर लिया। उसके बाद वो लोग जो है सिर्फ अपने प्रॉफिट का सोचते थे, मतलब कि यहाँ पर जो है लोगों से वो पैसा इकट्ठा किया करते थे जैसे टैक्स के नाम पर। उसके बाद इनको जो भी चीज़ चाहिए था लोगों से उसको ये बहुत ही सस्ते दाम में उनसे ख़रीदते थे, तो इस तरह से लोगों का नुकसान होता था। और उसके बाद क्या था कि जो फार्मर्स थे उनको ये लोग फोर्स करते थे कि फार्मर्स अब इनके मन का कोई चीज़ उगाए जिससे कि इनको प्रॉफिट हो सके, और उस चीज़ को ये लोग एक्सपोर्ट कर देते दूसरे कंट्री में, और उसके बाद जो भी प्रॉफिट होता ये लोग सिर्फ अपने में रख लेते। तो तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये जो ब्रिटिशर्स आया मीन्स दूसरे कंट्री से, तो इसने पॉलिटिकली मीन्स लोकल नवाब्स और राजा पे कब्जा कर लिया। उसके बाद इकोनॉमिकली मीन्स यहाँ पर जो भी प्रॉफिट था वो लोग सिर्फ अपने में रखता, और इस तरीके से जो इंडिया के लोग थे उनको घाटा हो रहा था। तीसरा आपका हो गया सोशल और चौथा आपका हो गया कल्चर, मीन्स वहाँ के समाज को जो है बहुत फ़र्क पड़ रहा था और वहाँ पे समाज में रहने वाले जो लोग थे उनका जो जीवन शैली था उसके ऊपर बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ रहा था। और ये सब क्यों हो रहा था, तो जो ब्रिटिशर्स ने जो नियम कानून बनाए थे उनका जो हाव भाव था उस वजह से हो रहा था। इन सिंपल कह सकते हैं कि जो ब्रिटिशर्स थे वो दूसरे कंट्री से थे और उन्होंने इंडिया के ऊपर जो है अपना कब्जा कर लिया, मीन्स जब एक कंट्री ने दूसरे कंट्री पे कब्जा कर लिया और उसके बाद ब्रिटिशर्स ने यहाँ पर जो है पॉलिटिकल, इकोनॉमिक, सोशल और कल्चर चेंजेस भी ला दिए जो कि मैंने अभी बताया।
तो इस तरह से आपको पता चल रहा है कि जब एक कंट्री दूसरे कंट्री पे कब्जा कर रहा है और जिस कंट्री पे कब्जा कर रहा है उसके अंदर ये सारे चेंजेस हो जा रहे हैं, ठीक है, तब हम लोग उसको कहते हैं कोलोनाइजेशन, जिसका आपको मैंने डेफिनेशन नीचे दिया भी हुआ है। तो जब भी आपसे पूछा जाए व्हाट इज़ कोलोनाइजेशन, तो आप जो है इस चीज़ को लिख सकते हो, ठीक है, डेफिनेशन नीचे है यहाँ पर। सो यहाँ पर जो अगला टॉपिक आता है वह है हाउ डू वी नो, मतलब कि ब्रिटिश के वक्त में क्या हुआ, उससे पहले क्या हुआ, इन सब चीज़ के बारे में हम लोग कैसे जानते हैं। तो यहाँ पर आप लोग कहोगे कि जो भी हिस्टोरियंस थे उन्होंने सभी चीज़ को एकदम सीक्वेंस वाइज लिख कर रखा था। तो हाँ, ये बात तो सही है कि उन्होंने सीक्वेंस वाइज लिख कर रखा था, लेकिन आप खुद सोचो कि आप कोई स्कूल की कॉपी बनाते हो, ठीक है, लेकिन आप उस पर ध्यान नहीं देते हो, उस कॉपी पे, उसको संभाल कर नहीं रखते हो, तो हो सकता है कि बाद में आप उसको ढूंढो तो आपको जल्दी ना मिले या फिर वो गुम हो जाए, मिले ही ना। तो ये चीज़ यहाँ पर भी तो हो सकता है। इसलिए लिखना तो ज़रूरी है, लेकिन उसको सही तरीके से संभाल कर रखना भी ज़रूरी है। तो देखिए, हमें जो है बहुत पास्ट से चीज़ें मिली हैं जिससे हमें उनके बारे में पता चलता है, पास्ट में क्या-क्या हुआ था ये सब हमें पता चलता है। तो इसी तरीके से ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन जो है ये भी हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट सोर्स है कि उससे भी हम लोग को बहुत कुछ पता चला कि आखिर ब्रिटिश के वक्त में क्या-क्या हुआ था। तो इसमें देखिए क्या है कि ब्रिटिश जो है ये लोग बिलीव करते थे कि जो भी चीज़ वो लोग कर रहे हैं, जो भी काम हो रहा है, मतलब जो भी ज़रूरी काम, उन सब चीज़ को लिख के रखना ज़रूरी है। जैसे कि कोई भी वो संस्था बनाते हैं, कोई भी प्लान बनाते हैं, पॉलिसी निकालते हैं, डिसीज़न हो गया, एग्रीमेंट हो गया, जो भी चीज़ है, और इन सब चीज़ को अलग-अलग फॉर्म्स में, लाइक आपका मेमो हो गया, नोटिंग्स हो गया, रिपोर्ट्स हो गया, मतलब जिसमें वो सूटेबल है लिखे जाने में, उसमें उन सब चीज़ को लिख के रखा जाता था। तो अब ये जो इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट जो कि लिखे गए हैं, इसको अब कहीं संभाल कर रखना भी तो ज़रूरी था। तो इसलिए जो एडमिनिस्ट्रेटिव इंस्टीट्यूशन था, मीन्स संस्था था, जैसे कि आप कह सकते हो कि बड़े जो हेड जहाँ पे रहते हैं सब, उनका जो संस्था था, उसी संस्था में जो है आपका एक रूम अलग से जो है बना रहता था। मतलब वो लोग जहाँ पर रहते हैं वहाँ पर एक, एक अलग से कमरा होता था जिसके अंदर सारे चीज़ को जो है रखा जाता था एकदम संभाल कर। जैसे कि आपके तहसीलदार के ऑफिस हो गया, कलेक्टरेट हो गया, commissioner officer, provincial secretaries, law court, इन सब का जो भी जहाँ पर ये लोग रहते थे, ठीक है, वहाँ पर एक कमरा होता था, एक रूम होता था, इसके अंदर सभी आपका इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स हो गया, उन सब चीज़ को वहाँ पर रखा जाता था। इसके साथ आर्काइव्स हो गए, म्यूजियम्स हो गए, इनकी स्थापना की गई, मतलब कि इन्हें ही बनाया गया जिससे कि इनके अंदर भी जो हो गया इंपॉर्टेंट रिकॉर्ड्स हो गया, इन सबको रखा जा सके सुरक्षित तरीके से। इसके बाद जब नाइनटीन सेंचुरी की शुरुआत हुई, तब जो ये लोग चाहते थे कि इन डॉक्यूमेंट्स को जो है कहीं अच्छे तरीके से, मीन्स अच्छे राइटिंग में जो है लिख के रखा जा सके। इसलिए इन्होंने जो है कैलीग्राफिस्ट को बुलाया, मतलब ऐसे लोग जिनकी राइटिंग बहुत सुंदर होती है। और उसके बाद जैसे ही नाइनटीन सेंचुरी आया तो यहाँ पर कैलीग्राफिस्ट क्या थे, वो सभी चीज़ को लिख के रखते थे, उनकी राइटिंग सुंदर होती थी इसलिए। लेकिन जैसे ही नाइनटीन सेंचुरी का हाफ आया, means middle of nineteen century, तब उस वक्त में ना है प्रिंटिंग ये सब आ गया। तो ये आपका क्वेश्चन में आ सकता है कि प्रिंटिंग कब आया था, तो वो मिडिल ऑफ नाइनटीन सेंचुरी में आया था। तो जैसे ही प्रिंटिंग आया तब उसके बाद जो है ये सब छपना शुरू हो गया, मतलब कि फिर कैली कैलीग्राफिस्ट की उतनी ज़रूरत नहीं पड़ी, वो लोग जो है प्रिंट कर लिया करते थे। उसके बाद जो है जिसको भी चाहिए था गवर्नमेंट डिपार्टमेंट को, उनके पास भेज दिया जाता था ये सबको डॉक्यूमेंट्स को।
ना इसके बाद आता है सर्वे बिकम इंपॉर्टेंट। तो हमने डॉक्यूमेंट के बारे में देख लिया, उसको कैसे प्रिजर्व करके रखा जाता है उसके बारे में देख लिया। सो अब देखते हैं कि आखिर सर्वे इतना इंपॉर्टेंट क्यों था। तो यहाँ पर जो ब्रिटिश थे वो लोग ये मानते थे कि अगर वो लोग कंट्री को सही ढंग से जान जाएंगे तो उसके बाद वो लोग जो है इसके ऊपर और अच्छे तरीके से शासन कर पाएंगे। इसलिए ये लोग जो है गांव में लोगों से पूछते थे कि वो लोग कितना कमाते हैं, मीन्स उनका रेवेन्यू क्या है। उसके बाद वो लोग जो है वहाँ की सॉइल हो गए, जहाँ पर भी जाते हैं वहाँ के फ्लोरा होगा, फौना मीन्स वहाँ के फूल पौधे, वहाँ पे कैसे जानवर हैं उन सबको देखते थे। लोग कौन से क्रॉपिंग पैटर्न इस्तेमाल कर रहे हैं, मतलब किस तरीके से खेती कर रहे हैं, इन सब चीज़ को देखते थे। मतलब कि यहाँ पर ये लोग जो है पूरा डिटेल लेना चाहते थे कि आखिर कंट्री में क्या-क्या हो रहा है, किस तरीके से हो रहा है, क्या-क्या चीज़ें हैं, इन सब चीज़ को। उसके बाद नाइनटीन सेंचुरी का एंड आते आते इन्होंने सेंसस ऑपरेशन करना शुरू किया। मतलब कि वो लोग हर दस साल पे गिनते थे कि आखिर कंट्री में कितने लोग हैं, किस कास्ट के हैं, ठीक है, वो कौन सा काम करते हैं, इन सब चीज़ को जानने के लिए। उसके बाद वो कुछ और सर्वे किया करते थे, जैसे कि बोटानिकल सर्वे जिसमें पेड़ पौधे के बारे में जानते थे, जूलॉजिकल सर्वे मीन्स जिसके अंदर ये जानवरों के बारे में जानते थे, आर्कियोलॉजिकल सर्वे जिसमें कि ये लोग पुरानी चीज़ें, हिस्ट्री, इन सब के बारे में जानते थे। फिर आता है एंथ्रोपोलॉजिकल सर्वे, इसके अंदर ये लोग जो है जानते थे कि आखिर लोग हैं, लोगों के बारे में, ह्यूमन काइंड के बारे में। उसके बाद फॉरेस्ट सर्वे जिसमें ये फॉरेस्ट जो हो गया इन सब चीज़ के बारे में जानते थे। मतलब ये लोग पूरे अच्छे तरीके से जानना चाहते थे कंट्री को, जिससे कि ये लोग और अच्छे से शासन कर पाएँ। सो यहाँ पे जो टॉपिक आ रहा है वह है what official records do not tell, means आखिर ऑफिशियल रिकॉर्ड हमें क्या चीज़ नहीं बताता। तो एक चीज़ देखिए कि ये जो रिकॉर्ड है ये बनाया गया ब्रिटिश के द्वारा, मतलब कि वो लोग जो है अपना ऐसा सेंस में लिखे होंगे जिससे कि उनको मतलब हो, जिसमें उनका प्रॉफिट हो। मतलब कि ज़रूरी नहीं कि वो जो है कंट्री में रहने वाले लोगों के जो है दुख दर्द को लिखे हो, उनको क्या चाहिए उस चीज़ को लिखो। मतलब कि ब्रिटिश क्या थे तो वो लोग अपना प्रॉफिट देखते थे, तो ज़रूरी नहीं कि वो लोग जो रिकॉर्ड बना रहे हैं उसमें लोगों के बारे में भी लिखो कि आखिर उनको क्या चाहिए था। तो ये जानने के लिए कि आखिर लोगों का क्या भावना था, उन्हें क्या चीज़ चाहिए था, इसके लिए जो हिस्टोरियंस हैं उन्होंने बहुत सारे डायरीज़ देखे लोगों के, फिर जो भी घूमने आया करते थे लोग उनके द्वारा कुछ चीज़ लिखा हुआ, फिर ऑटोबायोग्राफी जो कि महान लोगों पे लिखा जाता था, फिर न्यूज़पेपर हो गया, लीडर्स हो गए, ठीक है, उन सब के द्वारा जो भी थॉट लिखे जाते थे, जो भी वो आइडियाज़ अपने स्प्रेड करते थे, पोएट हो गया, नॉवलिस्ट हो गया, उनके साथ जो भी उनके फीलिंग्स लिखे गए थे बुक के द्वारा, पोएम के द्वारा, उन सब चीज़ को इन्होंने देखा, जिससे कि आखिर समझ सके कि उस समय के लोग क्या चाहते थे। क्योंकि यहाँ पर ब्रिटिश क्या करते थे तो वो सिर्फ अपने बारे में सोचते थे, तो यहाँ पर उस समय के लोग का क्या थिंकिंग था उसको जानने के लिए हमें कुछ और चीज़ों को भी देखना पड़ा। तो इस तरीके से हमने एक हद तक तो जान लिया कि आखिर लोग क्या चाहते थे, लेकिन कुछ ऐसे भी लोग थे जैसे कि ट्राइबल पीपल जो कि आपके जंगलों में रहते थे, जो पीजेंट्स हो गए, वर्कर्स हो गए, या फिर जो गरीब लोग हो गए जो कि सड़कों पर रहते थे, उनके बारे में जानने में अभी भी मुश्किल होती है, क्योंकि वो लोग जो है पढ़े लिखे नहीं थे कि वो लोग कोई बुक्स लिख सकें, ठीक है। तो इसलिए जो है ऐसे लोग जो कि पढ़े लिखे नहीं थे उनके बारे में अब भी जानने में मुश्किल होता है, क्योंकि उनके बारे में ज़्यादा कुछ लिखा हुआ जो है हमें मिल नहीं पाता है।
तो इस तरह से हमने पूरे डेट्स के कॉन्सेप्ट हो गया, सर्वे हो गया, रिकॉर्ड्स को कैसे रखा जाता है सही तरीके से, इन सब के बारे में देख लिया। और इस तरीके से आपका जो चैप्टर है ये पूरा कंप्लीट होता है। सो हाँ, इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप कमेंट करके जरूर पूछें। आशा करूँ आपको वीडियो अच्छी लगी हो, और हाँ अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों से, और जो है चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो मिलते हैं इसके अगले वीडियो में।